सुबह अनिल जी ने भी बात करी, एक अच्छा एक्यूमुलेशन वाला पैटर्न बन रहा है, एक सौ छियासठ के अराउंड चल रहा है। और दीपांशु नीचे में एक सौ पैंतालीस से लेकर एक सौ पचास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, तो करेक्शन में आईओसी में निवेश करने की राय है। छह से सात महीने का नजरिया बनाए, मुझे लगता है दीपांशु दो सौ पच्चीस, दो सौ तीस के लेवल्स देखने को मिलेंगे। तो दो सौ पच्चीस से दो सौ तीस के लक्ष्य के लिए आईओसी में इन स्तरों पर निवेश की राय है। और नीचे में नीचे में एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और मुझे लगता नहीं है नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में प्राइसेस इस सपोर्ट को तोड़ेंगे नीचे की तरफ।
ऑलराइट, तो आईओसी आज सुबह अनिल जी की रिकमेंडेशन भी थी, बजट सस्ता शेयर में बंसल जी को भी पसंद आ रहा है दो सौ पच्चीस दो सौ तीस के टारगेट्स के लिए। बट आइए अनिल जी की तरफ से एक कॉल भी आ रही है।